हेलो गाइस, मैं हूं प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. And आज हम बात करेंगे हमारे A E C ability enhancement course का सबसे इम्पॉर्टेंट ये जो सब्जेक्ट है जो कि सभी कोर्सेज के बच्चों के पास है। मतलब चाहे आप बीए प्रोग्राम से हो, बीकॉम ऑनर्स से हो, Bcom Programme से हो, बीए इंग्लिश ऑनर्स हो, बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स हो, आप जिस भी कोर्स से हो, आप सभी के पास ये सब्जेक्ट है environmental science theory and theory into practice. मतलब ईवीएस जो ये सब्जेक्ट है आपका, ये सभी कोर्सेज के बच्चों के पास में है, कंपलसरी सब्जेक्ट है ये ईवीएस का एबिलिटी इन्हेंसमेंट में। ठीक है, तो इसका जो सिलेबस है, मतलब कितने यूनिट्स हैं आपके, उन यूनिट्स में आपको कौन कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं, उस चैप्टर्स में क्या क्या टॉपिक्स रहेंगे आपके, तो Complete Syllabus जो है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी इस वीडियो में। क्योंकि बहुत से, जब मैंने पोल डाला था फ़र्स्ट सेमेस्टर डिस्कशन ग्रुप में, तो बहुत से बच्चे थे जो Environmental science के लिए बोल रहे हैं कि मैम प्लीज़ इसका सिलेबस पहले बता दीजिए, क्योंकि ये सभी बच्चों के पास है। ठीक है, तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम हमारे ईवीएस का जो सिलेबस है वो डिस्कस कर लेते हैं। बट इससे पहले मैं एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी। आप लोगों ने अगर अभी तक फर्स्ट सेमेस्टर का टेलीग्राम का डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। ठीक है, ताकि आप लोग जो है ना आपस में डिस्कस भी कर पाओ। अगर किसी को कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, अब सारे डाउट्स तो हम भी क्लियर नहीं कर पाएंगे, इसीलिए हमने टेलीग्राम पे डिस्कशन ग्रुप बना रखा है जहां बच्चे आपस में ही डिस्कस करके एक दूसरे के डाउट्स को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। अगर नहीं हो पाता है तो फिर हम आपको रिप्लाई देते हैं वहाँ पे। ठीक है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे, आपके कॉलेज से रिलेटेड, आपके क्लासेस से रिलेटेड, बुक्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड, है ना, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिल जाएंगे। बाकी हम जो क्लासेस प्रोवाइड करेंगे आपको वो भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सिलेबस। तो ईवीएस में बेसिकली मैं आपको पहले बता दूं, टोटल आपको चार यूनिट्स पढ़ने पड़ेंगे। ठीक है, अब एक एक करके हम देखते हैं कि पहला यूनिट कौन सा है। पहला यूनिट रहेगा आपका ईवीएस का इंट्रोडक्शन टू इन्वायरमेंटल स्टडी। ठीक है, जिसमें आप बेसिकली क्या क्या पढ़ोगे कि इन्वायरमेंटल स्टडी क्यों इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आपको ये बताया जाएगा इन्वायरमेंटल स्टडी होती क्या है। ठीक है, उसके बाद इसके कितने कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि आप यहाँ पे खुद भी देख पा रहे होगे। ये देखो, ये है आपका unit one, introduction to environmental study. आप लोग क्या करना, आप लोग एक कॉपी पेन लेके बैठो और वहाँ पे जो है अपने यूनिट्स को साथ के साथ नोट करते हुए चलो। यहाँ पे क्या क्या मैं बता रही हूँ, कौन कौन से यूनिट्स हैं, उसमें कितने चैप्टर्स हैं। बेसिकली यूनिट वन में आपके दो चैप्टर्स रहेंगे। पहले चैप्टर में आपको बेसिक इंट्रोडक्शन पढ़ाया जाएगा, चैप्टर टू जो रहेगा उसमें स्कोप एंड इम्पोर्टेंस पढ़ाए जाएंगे आपको। ठीक है, तो आप इसको भी जो है नोट डाउन करते हुए चलना। तो ये तो हो गई बात यूनिट वन की। ठीक है, उसके बाद हम पढ़ेंगे यूनिट टू। यूनिट टू में आपके टोटल चार चैप्टर्स रहेंगे। ठीक है, इसको आ, इसकी क्लासेस जो है वो भी हम आपको जल्दी ही प्रोवाइड करवाएंगे। कुछ क्लासेस ऑलरेडी हमारे चैनल पर डली हुई है लास्ट ईयर की, तो आप उसमें यूनिट मैच कर लेना, टॉपिक्स मैच कर लेना, अगर मैच हो रहे हों तो आप उसकी क्लासेस जो है वो ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम हमारे यूनिट टू की कि यूनिट टू में हमें क्या पढ़ना है। यूनिट टू में बेसिकली हम पढ़ेंगे इकोसिस्टम के बारे में, ठीक है, कि इकोसिस्टम जो है वो क्या होता है, राइट right. ये हम पढ़ेंगे यूनिट टू में। डेफिनेशन इसके बारे में पढ़ेंगे, डेफिनेशन क्या है इकोसिस्टम का, कॉन्सेप्ट्स क्या क्या हैं, ये रहेगा हमारा चैप्टर वन। चैप्टर टू में पढ़ोगे स्ट्रक्चर ऑफ इकोसिस्टम, ठीक है। उसके बाद फंक्शंस क्या होते हैं इकोसिस्टम पे, है ना, इन सब चीज़ों के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा आपके यूनिट टू के चैप्टर टू में, ठीक है। ऐसे ही यूनिट टू के चैप्टर थ्री में क्या आपको बताया जाएगा, तो टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के कितने टाइप्स होते हैं, ठीक है। चैप्टर फोर में पढ़ाया जाएगा इकोसिस्टम सर्विसेज, ठीक है। तो ये देख लीजिए, आप लोग नोट डाउन भी करते हुए चलिएगा, इसलिए मैं आपको बताते हुए चल रही हूँ और साथ के साथ यहाँ स्क्रॉल भी कर रही हूँ ताकि आप लोग देख के भी अपने नोटबुक में नोट डाउन कर पाओ, राइट। अब हम बात करेंगे हमारे यूनिट थ्री की। यूनिट थ्री में बेसिकली आपको जो है टोटल चार चैप्टर्स पढ़ने हैं इसमें भी, राइट। यूनिट थ्री क्या है आपका, तो ये भी आप लोग देख लीजिए। यूनिट थ्री है आपका नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है, कि इकोसिस्टम में नेचुरल रिसोर्सेज क्या क्या हैं, I mean environmental में हमारे नेचुरल रिसोर्सेज क्या क्या हैं, सॉरी, ठीक है। तो देखो लैंड रिसोर्सेज है हमारे पास, राइट। उसके बाद अब लैंड रिसोर्सेज में क्या क्या आते हैं, देखो मिनरल्स है, सॉइल्स है, एग्रीकल्चरल क्रॉप्स हैं, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है, ये सब आप लिख लेना, ठीक है। उसके बाद लैंड रिसोर्स के बाद हो गया वाटर रिसोर्सेज है हमारे पास, ऐसी तरह से एनर्जी रिसोर्सेज है, एनर्जी रिसोर्सेज में क्या क्या चीज़ें आती हैं, ये सब यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो जब मैं आपको चैप्टर्स कवर करवाऊंगी उसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। अभी जस्ट मैं आपको आपका सिलेबस बता रही हूँ, इसलिए मैं बस नाम बता रही हूँ, आप लोग भी यहाँ से नाम देख के नोट डाउन करते हुए चलो। उसके बाद लास्ट में पढ़ेंगे, हमारा लास्ट चैप्टर रहेगा केस स्टडी से रिलेटेड, राइट। केस स्टडी मतलब क्या, तो contemporary India issue related to mining dams, है ना, mining dams, forest, energy etcetera के बारे में पढ़ेंगे हम इसमें, ठीक है। उसके बाद ऐसे ही हम चलेंगे हमारे यूनिट फोर पे। तो यूनिट फोर में बेसिकली आपको पढ़ने हैं टोटल पांच चैप्टर्स, ठीक है। यूनिट फोर क्या है आपका, यूनिट फोर है आपका इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन एंड कंट्रोल। आपको पता ही है कितने ज़्यादा पॉल्यूशन है इन्वायरमेंट में, तो इसके बारे में पढ़ेंगे। इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन क्या होता है, ठीक है, एयर पॉल्यूशन क्या है, वाटर पॉल्यूशन क्या है, सॉइल पॉल्यूशन क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा चैप्टर वन में, ठीक है। क्या क्या रीजंस है, इससे क्या इफेक्ट पड़ते हैं, ठीक है, इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, ये सब पढ़ेंगे हम हमारे चैप्टर वन में, ठीक है। इसी तरह से चैप्टर टू पढ़ेंगे हम। चैप्टर टू में क्या है, न्यूक्लियर वगैरह से रिलेटेड चीज़ें पढ़ाई जाएगी आपको चैप्टर टू में, ठीक है, कि ह्यूमन हेल्थ को क्या क्या रिस्क होते हैं इससे, इनके बारे में पढ़ाया जाएगा। इसी तरह से यूनिट सॉरी यूनिट फोर के चैप्टर थ्री में आपको पढ़ाया जाएगा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट क्या है, ठीक है। इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, वेरियस टाइप्स क्या क्या हैं इन सब चीज़ों के, ये सब पढ़ाएंगे आपको चैप्टर थ्री में। चैप्टर फोर में पढ़ाएंगे पॉल्यूशन कंट्रोल मेजर क्या क्या लिए जा सकते हैं, कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। Biological and physically chemical method क्या क्या है इसमें, इन सब चीज़ों के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। यूनिट फाइव में सॉरी यूनिट फोर के चैप्टर फाइव में आपको पढ़ाया जाएगा पॉल्यूशन केस स्टडी के बारे में, ठीक है। तो ये सब मैं एक एक करके आप लोगों को कवर कराऊंगी। I hope आपको कम्प्लीटली समझ में आ गया होगा कि किस यूनिट में क्या क्या पढ़ना है आपको, कितने चैप्टर्स हैं आपके पास, ये सब आपने नोट डाउन कर लिया होगा, ठीक है। मैं अगर यूनिट की बात करूं अगेन तो टोटल चार यूनिट्स हैं आपके पास, हर एक यूनिट में अलग अलग चैप्टर्स हैं। थोड़ा टाइम लगेगा कवर करने में। यूनिट वन बहुत ईजी है, बहुत ही ईजिली कवर हो जाएगा। उसके बाद यूनिट टू जो है आपका, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये थोड़ा सा लेंदी है। यूनिट थ्री उससे भी ज़्यादा लेंदी है, है ना। और यूनिट फोर जो है ये कुछ, ये भी ज़्यादा लेंदी नहीं है, ये भी ईजिली कवर हो जाएगा, ठीक है। अब ये तो हो गई थ्योरी की बात, राइट। अब इसमें कुछ प्रैक्टिकल्स भी रहेंगे आपके, प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स भी हैं इसके, वो भी मैं आपको बताऊंगी। फिलहाल मैं उसके बारे में आपको नहीं बता रही हूँ। ये देखो, ये जो मैंने आपको पहले यूनिट्स बताए हैं, इंट्रोडक्शन टू एनवायरमेंटल स्टडी, उसके बाद इकोसिस्टम, उसके बाद नेचुरल रिसोर्सेज, है ना, उसके बाद एनवायरमेंटल पॉल्यूशन एंड कंट्रोल, तो इन सब के जो हैं अलग अलग आपको प्रैक्टिकल्स पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। इन प्रैक्टिकल्स में क्या क्या आएंगे तो ये मैं आपको बताऊंगी जब मैं आपको क्लासेस प्रोवाइड करूंगी ना, मैं साथ के साथ आप लोगों को इसके प्रैक्टिकल्स भी कवर करवाते हुए चलूंगी ताकि बाद में आप लोगों को दिक्कत ना आए। तो टोटल कहने का मतलब ये कि टोटल पंद्रह चैप्टर्स हैं आपके पास जिसे आपको पढ़ना है। एस ओ एल के भरोसे मत बैठो, खुद से अपनी स्टडी करो। कुछ क्लासेस हमारे चैनल पे ऑलरेडी डली हुई है, उन क्लासेस को अटेंड करो। क्लासेस को आप देखो, ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल आपको सब कुछ अरेंज करके हम प्रोवाइड करेंगे, थोड़ा सा मेहनत तो आपको भी करना पड़ेगा। क्लासेस दी हुई है, क्लासेस को एक बार देख लो। अगर आपकी क्लासेस, आपके यूनिट्स, आपके टॉपिक्स मैच कर रहे हैं तो आप वहाँ से अपनी स्टडी जो है वो स्टार्ट कर लो, नोट्स स्टार्ट कर लो बनाने। ऐसा मत बोला करो आप लोग कि मैम नोट्स प्रोवाइड कर दो प्लीज़, मैम हमें नोट्स बना के दे दीजिए, मैम ये कर। देखो ये पॉसिबल नहीं है, हम आपको नोट्स प्रोवाइड नहीं करते हैं। करने में कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको मैं आपको प्रोवाइड करवा सकती हूँ, आप मुझे क्या प्रॉब्लम है, मैं आपको नोट्स दूंगी, आप मुझे उसके बदले पे आउट करोगे, ठीक है। लेकिन जो नोट्स आप खुद से क्लासेस देख के बनाओगे और जो नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करूंगी बना बनाया, उसमें बहुत डिफरेंस रहेगा, आप लोगों का लॉस है। तो इसलिए आप क्लास देखो, उसमें आपको कुछ समझ में नहीं आता है आप हमसे पूछो, अगर हम आपको उसका रिप्लाई ना करें तो आप हमें बोलो, आप पूछो हमसे, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके जो भी डाउट्स हैं वो टाइम टू टाइम कवर करवा सकें। इसीलिए डिस्कशन ग्रुप भी बनाया हुआ है कि वहाँ पे भी आप लोग जो है हमसे पूछ पाओ क्लियरली कोई भी चीज़, क्योंकि डिस्कशन ग्रुप में आप इजीली हमसे पूछ पाते हो, फोटोज़ भेज पाते हो, स्क्रीनशॉट भेज पाते हो क्लासेस की कि मैम ये वाला टॉपिक समझ में नहीं आ रहा। अब ये मत बोलना मैम ये यूनिट समझ में नहीं आ रहा, ये बिल्कुल यूजलेस बात होगी आपकी कि मैम यूनिट ही समझ में, यूनिट नहीं, पढ़ने वाले बच्चे क्या पूछते हैं, मैम इस यूनिट में, इस चैप्टर में ये वाला टॉपिक समझ में नहीं आ रहा हमें।
तो हमें पता चलेगा कि आपने क्लासेस ली है एक्चुअल में और आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि पूरा यूनिट ही किसी को समझ में ना आए। किसी यूनिट में, किसी चैप्टर में कोई टॉपिक हो सकता है जो कि आपको समझ में नहीं आया, ठीक है, तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं, राइट। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, बट स्टिल आपको आपके सिलेबस में कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कुछ पूछना हो, आप नीचे कमेंट बॉक्स में या फिर हमारे टेलीग्राम पे हमें डिस्कशन ग्रुप में पूछ सकते हैं। सो, फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। इसकी क्लासेस मैं आपको जल्दी ही प्रोवाइड करवाऊंगी। So thanks for the watching this and best of luck all guys.